सब्सक्राइब कीजिए student point academy चैनल को और बेल आइकन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Student Point Academy में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन में आज का हमारा टॉपिक है Evidence Of Evolution. हम इसके पहले जो इवोल्यूशंस के बारे में अब तक पढ़ते आ रहे हैं कि किस तरह से बदलाव हुआ है, क्या-क्या बदलाव हुआ है, क्यों ये बदलाव हुआ है, कौन इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है, बदलता हुआ समय, नेचुरल सिलेक्शंस, ओके, जो एनिमल्स की जो हैबिट्स है, ये सारी चीजें इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। और इन सब बातों को देखने के लिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Evidence Of Evolutions. मतलब ये जो इवोल्यूशंस जो हम देख रहे हैं ये सच में है या नहीं, इसका एविडेंस हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, इस एविडेंस से आपको ये पता लग जाएगा कि सच में इवोल्यूशंस किस तरह से हुआ है। ओके, तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वीडियो अगर आपने अभी तक, अगर तक, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब चैनल, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं Evidence Of Evolutions. इवोल्यूशंस में जो बदलाव हुए हैं उसके कुछ सबूत। So collective thinking upon all above mention theories impulse that evolutions is everlasting process of changes. इसके पहले जो हमने जो इवोल्यूशंस, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशंस के बारे में पढ़ा है, ओके, कि थ्योरी ऑफ इवोल्यूशंस क्या कहती है कि जो नेचुरल सिलेक्शन है या फिर जो एनिमल्स है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जो है छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, अमीबा, ओके, उसके बाद उससे बड़े बड़े एनिमल्स, बड़े बड़े ऑर्गेनिजम्स बनते चले गए, क्लोरेला से बड़े बड़े पेड़ बनते तक आ गए। तो ये जो सारा जो इवोल्यूशंस है, ओके, ये जो सब कलेक्टिंग जो थिंकिंग है जो हमने इसके पिछले वाले लेक्चर में पढ़ा है, ओके, ये जो है impulse that evolution everlasting process of changes, मतलब चेंजेस होने की एक सबसे आखिरी प्रोसेस जो है, जो मेन प्रोसेस है वो है evolutions. However it need proof to prove it. और भाई कई बार इन सब बातों को प्रूफ करने के लिए, प्रूव करने के लिए प्रूफ का होना जरूरी है। So following are various proof available in support of the theories mention above. और ये जो सब थ्योरीज है ऊपर दी हुई, इसके पहले जो हमने नेचुरल थ्योरी ऑफ इवोल्यूशंस के बारे में जो पढ़ा था, ओके, इस थ्योरी के सारे प्रूफ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ में ये जो सारे क्वेश्चंस के आंसर है वो भी इस वीडियो में अच्छे से कवर हो जाएंगे।
सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट अलग-अलग एविडेंस है, Evidence Of Evolution में अलग-अलग एविडेंस है, जिसमें पहला एविडेंस है मार्फोलॉजिकल इवेंट एविडेंस, दूसरा है एंटोनॉमिकल एविडेंस, तीसरा है वेस्टिजियल्स ऑर्गन, फिर उसके बाद है पैलेंटोलॉजिकल इवेंट, एविडेंस, और उसके बाद है कनेक्टिंग लिंक्स, और फिर है एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंस। ऐसे छह एविडेंस मिले हैं साइंटिस्ट को, इन्होंने खोज की है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे Evidence Of Evolution में। तो सबसे पहले आइए मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस के बारे में बात करते हैं। तो स्टूडेंट्स, मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस मतलब होता है एक्सटर्नल स्टडी ऑफ ऑर्गेनिजम्स। जो ऑर्गेनिजम्स होती है उसका बाहरी स्वरूप, उसका बाहरी रूप के बारे में पढ़ना, पढ़ना, स्टडी करना, दैट इज मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस। इस मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस में देखिए आपको क्या समझना, observe the following image and note the similarities between given animal images and plant images. तो देखिए यहाँ पर तीन इमेजेस एनिमल के दिए हुए, तीन इमेजेस प्लांट की दी हुई है, और इन इमेजेस को हमें ऑब्जर्व करना है और क्या सिमिलरिटी वो बताना है। तो आइए सबसे पहले एनिमल्स की इमेजेस, इमेजेस को देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये अलग-अलग तरह के तीन एनिमल है। इसमें देखिए इनके आईज की पोजीशन सामने की ओर है, ओके, आईज की पोजीशन सामने की ओर है, ईयर पिना कान बाहर की ओर है, इसके भी कान बाहर की ओर है, जो नोज है उसकी भी पोजीशन एक जैसी है, माउथ की भी पोजीशन इनमें एक जैसी है। मतलब क्या है, क्या इनमें सिमिलरिटीज है, इसमें बहुत सारी सिमिलरिटीज है। ये मार्फोलॉजिकल एविडेंस हमें बताता है कि इनमें सिमिलरिटीज है। ये हुई एनिमल्स की बात। उसके बाद आइए कुछ प्लांट की बात करते हैं। देखिए प्लांट में इसको भी फल है, इसको भी फल है, इसको भी फल है। प्लांट्स में देखेंगे तो अगर लीव का शेप देखिए स्टूडेंट्स, इसमें भी लीव का शेप वैसा ही है, इसमें भी वैसा ही है, इसमें भी वैसा ही है। उसके बाद लीव्स के अंदर की ये जो, अ, टाइप्स होते हैं इनमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, ओके। इसके बाद लीव्स जिससे जुड़ी हुई होती है, ओके, वो ये पोर्शन देखिए, है ना। सबसे पहले क्या होता है, ये एक पोर्शन, ये डाली है, यहाँ से ये पोर्शन होता है और बाद में लीव्स होती है। ये सभी में देखा गया है, ये इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। तो ये क्या है, जो एक्सटर्नल जो समानता है हमें दिखाई दे रही है वो है मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस के अंदर आता है। तो आइए इसे पढ़ लेते हैं। Various similarities like structure of mouth, position of eyes, structure of nostril and ear pinna and thickly disturb hair distributed air hair on bodies are seen in an animal where similarities in characteristics like leaf shape, leaf, uh, uh, <clears throat> venations, leaf petiole, जैसे लीफ शेप है, लीफ वेनिएशन मतलब ये जो पोर्शन होता है इसकी ये डिजाइन, लीफ पिटियोल मतलब मान लीजिए ये डाली है और यहाँ से ये जो पोर्शन है जो लीफ को, ये पत्ती को डाली से जोड़ता है, that is leaf petiole. Okay, ये सब एक जैसी है तीनों लीव्स की। इनके अगर माउथ की, नोज की, आईज की, ईयर्स की पोजीशन देखें तो सबकी एक जैसी है। Okay, occur in case of plant, जो एनिमल के केस में हुआ है वैसा प्लांट के भी केसेस में हो रहा है। Occur in case of plant, this indicate that there are some similarities in those group and hence it is prove that their organisms must be same and must have common ancestor. मतलब यहां से देखते हैं कि इनके पोजीशन से, इनके स्वरूप के पोजीशन से हमें ये समझ में आता है कि इनका जो ओरिजिन होगा, ओरिजिन मतलब जहां से ये बनना शुरू हुए हैं, इन सब का ओरिजिन एक जैसा ही होगा। जैसे एनिमल के ओरिजिन एक जैसे होंगे, प्लांट के एनिमल ओरिजिन एक जैसे होंगे, और इसलिए हम ये कह सकते हैं कि इनका जो एंसेस्टर है, मतलब इनका जो पूर्वज होगा, इनका पूर्वज जैसे इन एनिमल का पूर्वज एक ही है और इन प्लांट का पूर्वज भी एक ही है। ओके, इसे हम कहेंगे कि इनके जो कॉमन एंसेस्टर है वो एक जैसे है, क्योंकि ये मार्फोलॉजिकल एविडेंस हमें ये बताते हैं। उसके बाद देखेंगे एंटो एनाटॉमिकल एविडेंस। अब एनाटॉमिकल एविडेंस देखिए क्या कहता है। If you carefully observe the pictures and doesn't seems any superficial similarities between human hand, cat's foreleg, flippers of whales and uh, patagium of bat. अब यहाँ पर देखिए ह्यूमन हैंड दिया हुआ है, कैट का जो पैर दिया हुआ है सामने वाला, उसके बाद पैंटेजियम्स ऑफ बैट, जो बैट होते हैं उसके पंख है, फ्लिपर्स ऑफ वेल्स, वेल्स जो है उसके भी पंख है यहाँ पर, जिसकी मदद से वह तैरती है। अब इनमें देखेंगे तो आपको कोई भी सिमिलरिटीज तो दिखाई नहीं दे रही है। Okay, but use of each those structure is a different respective animal. Animal के हिसाब से इनके जो यूजेस है वो भी डिफरेंट है। However there is a similarity in a structure of bone and bony joint in a organ each of those animal. मतलब इन सब एनिमल में बोन के स्ट्रक्चर और बोनी जॉइंट जो है वो एक जैसा है। जैसे ये वाला जो पोर्शन है, ये पोर्शन, ये पोर्शन, यहां से ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, ये चारों पोर्शन एक जैसा ही है। ओके, बस एनिमल के शेप के हिसाब से उनका आकार अलग अलग है। पर यहां पर अगर हम देखें तो बोन के जॉइन, ओके, उनका स्ट्रक्चर यहाँ पर हमें सेम दिखाई देता है। This similarity indicate that those animal may have common ancestor. मतलब इससे हमें ये समझ में आता है कि इन सभी एनिमल का जो एंसेस्टर है वो कॉमन है। अभी हमने बात किया है एनाटॉमिकल, एनाटॉमिकल एविडेंस की, और एनाटॉमिकल एविडेंस का मतलब होता है शरीर के आंतरिक भाग। ओके, एनाटॉमिकल यानी होता है शरीर का आंतरिक भाग, मॉर्फोलॉजिकल होता है एक्सटर्नल मतलब शरीर का बाहरी स्वरूप। ओके, और एनाटॉमिकल में होता है शरीर का अंतर का अंदर का भाग। तो अंदर के भाग मतलब यहाँ पर हमने बोन्स के बारे में देखा। So students, can you tell which are the different organ in body of organisms? <clears throat> Which are the different organ in body of organisms? Organisms जो हमारी शरीर है, शरीर के अंदर कितने तरह के अलग-अलग और बहुत सारे ऑर्गन्स है, लंग्स है, हार्ट है, लीवर है, पेनक्रियाज है, रिब कैज है, बोन्स है, बहुत सारे पार्ट हमारे बॉडी में है, अलग-अलग तरह के ऑर्गन्स हमारे बॉडी में प्रेजेंट है। ओके, अब, अब बॉडी देखे तो आपने तो बचपन से ही मानवीय शरीर के बारे में पढ़ा है और आपने ऑर्गन्स भी देखा है, external organ, internal organ, useful organ, इन सब के बारे में हमने पढ़ा है। Okay, is each organ useful for organisms? क्या हमारे बॉडी में जितने भी ऑर्गन है, क्या ये सारे ऑर्गन हमारे लिए यूजफुल है? सोचिए या कमेंट कीजिए, 10 सेकंड आपके पास, यस और नो। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर है नो। हमारे बॉडी में जितने भी ऑर्गन है ये सारे के सारे ऑर्गन यूजफुल है ऐसा जरूरी नहीं है। अब मान लीजिए हमारे कान होते ये बाहर की ओर, ये हमारे लिए यूजफुल है? नहीं, ये हमारे लिए कोई यूजफुल नहीं है। ये मंकी के लिए यूजफुल है क्योंकि वो कान से एक, वो अपने कान को मूव कर सकते हैं, कान की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। ओके, ये उनके लिए यूजफुल है, ये हमारे लिए यूजफुल नहीं है, पर ये डिजाइन है, ये रहेगी जैसी की वैसी। हमारे बॉडी के अंदर दांत में विजडम टीथ है, वो हमारे लिए यूजफुल नहीं है। हमारे पेनक्रियाज में एक छोटी सी इंटेस्टाइन है जिसको हम कहते हैं अपेंडिक्स, जो हमारे लिए बिल्कुल यूजफुल नहीं है। मतलब हमारे बॉडी के अंदर सारी की सारी चीजें यूजफुल होना ये जरूरी नहीं है। फिर ये हमारे बॉडी में क्यों है, ये हमारे बॉडी में क्यों है, ये हमें जानना जरूरी है। और यही तो हमें बताता है कि Evidence Of Evolution मतलब हमारे पूर्वजों के बॉडी में ये सारी चीजें थी, उनके लिए ये यूजफुल रही होंगी, पर वो चीजें आज भी हमारे बॉडी में रह गई है, बट हमें फिलहाल इनका यूज नहीं है। तो आइए देखते हैं कुछ ऐसे ही ऑर्गन जो हमारे बॉडी में यूजफुल नहीं है, जिन्हें हम कहते हैं वेस्टिगल या वेस्टिजियल ऑर्गन। तो आइए वेस्टिजियल ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हैं। सो डीजनरेटेड, क्या स्टूडेंट्स? डीजनरेटेड और अंडर डेवलप्ड, डीजनरेटेड और under developed unless organ, sorry useless organ of organisms called vestigial organ. मतलब ऐसे ऑर्गन जो डिग्रेडेड मतलब अब खत्म होते जा रहे हैं, या फिर ऐसे ऑर्गन जो अंडर डेवलप में, जो पूरी तरह से डेवलप नहीं है या वो खत्म होते जा रहे हैं, या फिर यूजलेस ऑर्गन जो हमारे बॉडी में ऑर्गन प्रेजेंट है पर उनका कोई यूज नहीं होता, ऐसे ऑर्गन किसी ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में है तो उन ऑर्गन को वेस्टिजियल्स ऑर्गन कहते हैं। In living organisms sudden development of new tissues और organ for living in changing environment is not possible. देखिए, एनवायरनमेंट के बदलते हुए बदलाव को देखकर तुरंत शरीर में बदलाव होना, सडन चेंजेस होना, ये पॉसिबल नहीं है। Instead existing organ undergo gradual changes. और तो ये जो ऑर्गन्स जो होते हैं ये ग्रेजुअली मतलब धीरे-धीरे बदलते जाते हैं। Mostly a specific structure in the body is useful under certain situation. Mostly specific structure in the body is useful under certain situation, मतलब कुछ ऐसी सिचुएशन में ही ये जो ऑर्गन्स है वो हमारे बॉडी में जो स्ट्रक्चर में जो ऑर्गन है वो यूजफुल होते हैं और उसके बाद उनका काम नहीं होता। जैसे मान लीजिए कि इंसान पहले घास फूस सब खाता रहा होगा और उसे सब पचाने के लिए इस अपेंडिक्स का यूज पड़ता होगा, पर आज हम वो चीजें नहीं खाते, आज हम पका हुआ अनाज खाते हैं, घास फूस हम खाते नहीं है, ओके, पूरा कच्चा खाना हम खाते नहीं है, तो इसलिए इस अपेंडिक्स का यूज हमारे बॉडी में पचाने के लिए यूज नहीं होता, डाइजेशन के लिए इस अपेंडिक्स का कोई यूज नहीं होता। However same structure under different situation may become useless और इवन हार्मफुल। कई बार ऐसा हो जाता है कि कुछ ऐसी चीजें जो हमारे बॉडी में अब काम कारगर नहीं है, काम की नहीं है, वो हमारे लिए या तो यूजलेस हो जाती है या फिर हार्मफुल हो जाती है। अगर हार्मफुल हो गई तो वो उस बॉडी से समय के थ्रू पूरी तरह से निकाल दी जाती है नेचुरल सिलेक्शन के कारण, ओके, बदलते हुए समय के कारण। और अगर यूजलेस है तो वो रह जाती है हमारे बॉडी में, बस उसका यूज नहीं होता। कई सालों के बाद, कई करोड़ों साल इसके लिए लग सकते हैं, कई सालों के बाद ये भी हो सकता है कि हमारे बॉडी से अपेंडिक्स भी हट जाए। Such structure begin to degraded under such situation as per principle of natural selection. तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल सिलेक्शन मतलब कुदरती चुनाव का जो सिद्धांत है, नेचुरल सिलेक्शन जो है, कुदरत का जो एक, एक सिद्धांत है, उसके हिसाब से ये जो जो पार्ट है हमारे बॉडी में जो यूजफुल नहीं है, ओके, वो हट जाते हैं। It takes thousands of year for structure to disappear, और इन सब बातों को डिसअपियर होने के लिए कई हजारों साल लग जाते हैं। Such organ are seen in a different phase of disappearance in different animal, और ये जो ऑर्गन है अलग-अलग एनिमल्स में अलग-अलग रूप से इनका डिसअपियरेंस हमें दिखाई देता है। Such organ through non functional in certain organisms. और ये जो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में, जो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स है, उन अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में अलग-अलग तरह के जो ऑर्गन्स है वो नॉन फंक्शनल है। जैसे हमारे बॉडी में अपेंडिक्स है, it may function in other organisms. जैसे अपेंडिक्स की हम बात करें तो अपेंडिक्स जो है गाय बैल जो है काउ बफेलोज ऐसे एनिमल्स में ये यूजफुल है, ओके, मंकी में यूजफुल है, पर हमारे लिए ये यूजफुल नहीं है। It is not vestigials in other organism. Other organisms के लिए अपेंडिक्स वेस्टिजियल्स नहीं है, पर मैन के लिए है। So appendix is appendix which is useless to human is useful and fully functional organs in ruminants. तो जो एनिमल रूमिनेट्स करते हैं, कौरी करते हैं, मतलब जैसे गाय बैल की हम बात करें तो वो खा पूरा घास खा खा के अपना पेट भर लेते हैं, स्ट्रॉ तनस खा खा के अपना पेट भर लेते हैं, उसके बाद एक जगह बैठ के अंदर का पूरा मसाला बाहर निकाल कर उसे चबाते रहते हैं, रूमिनेट करते रहते हैं। ऐसे एनिमल के लिए उनके बॉडी में ये सारी हैवी फूड जल्दी से डाइजेस्ट होने के लिए अपेंडिक्स उनके बॉडी में कारगर है, यूजफुल है, जो हमारे बॉडी में यूजफुल नहीं है, पर हमारे बॉडी में ये प्रेजेंट है। ओके, फिर ये क्यों प्रेजेंट है? क्योंकि ये हमारे पूर्वजों के पास रहा होगा और उनसे ये हमें मिला है। तो सिमिलरली अब ये जो है ये घास खाने वाले एनिमल्स में है, इसका मतलब क्या है कि हमारा एंसेस्टर घास खाने वाले एनिमल का एंसेस्टर, हमारा एंसेस्टर, सबका पूर्वज एक ही रहा होगा। Similarly muscles of ear pinna, मतलब ये कान की जो मसल्स है ये हमारे लिए कोई यूजफुल नहीं है, ये यूजफुल है मंकी के लिए, which are useless to human, human के लिए यूजलेस है। Are useful in monkey for movement of ear pinna. Ear pinna क्यों मूवमेंट करते हैं? हम हमारे कान हिला नहीं सकते पर मंकी हिला सकते हैं, ये उनके लिए यूजफुल है। Various vestigial organ like tail bone, जैसे टेल बोन है, देखिए ये जो है हमारे बॉडी में यहाँ ये जो पोर्शन है, यहाँ पर ये जो वर्टेब्रेट कॉलम के सबसे लास्ट में ये टेल बोन है, मतलब पूंछ की हड्डी, और ये पूंछ की हड्डी हमारे बॉडी में अभी भी प्रेजेंट है पर पूंछ नहीं है ना, ये इसे टेल बोन को कॉक्सी कॉकेसी कहते हैं। ये टेल बोन हमारे बॉडी में प्रेजेंट है पर पूंछ नहीं है, तो पूंछ हमारे एंसेस्टर को थी, अब उसका यूज तो खत्म होते गया समय के हिसाब से। ओके, मैन ने उसका यूज करना बंद कर दिया तो नेचर ने उसके बॉडी में ये पूंछ बनना बंद कर दिया। सो यूज ही नहीं रहा तो नेचुरल सिलेक्शन के थ्योरी के अकॉर्डिंग, सिद्धांत के अकॉर्डिंग ये हट गया। सो टेल बोन उसका एग्जाम्पल है। विजडम टीथ, ये होते हैं विजडम टीथ जो हमारे बॉडी मुंह में सबसे लास्ट में होते हैं और इसका हम कुछ यूज नहीं करते, इससे हम चबाते भी नहीं है, जरूरत पड़े तो इसे निकाल भी दिया जाता है। ओके, तो ये था स्टूडेंट्स कुछ ऐसे वेस्टिजियल्स ऑर्गन जो हमारे बॉडी में अभी भी है पर इनका यूजेस नहीं है। फिर ये है क्यों? क्योंकि ये हमारे पूर्वजों में रहे होंगे, धीरे धीरे इनका यूजेस खत्म होते गया, ये कम कम होते गए। जैसे पूंछ पहले थी, अब पूंछ नहीं है, पर पूंछ की ये छोटी सी पूंछ रह गई है। ओके, और ये भी कई सालों के बाद शायद हमारे बॉडी से हट जाए। Observe and discuss. Observe the following picture. In pictures को देखिए, ये सब क्या है? ये सब फॉसिल्स है। मतलब पुरातन काल में जमीन के अंदर जो मिल जाते हैं वो फॉसिल, जैसे ये डायनासोर का फॉसिल्स है, ओके, ये कुछ फिश लाइक सब्सटेंस है जिसका एक फॉसिल्स है। So use of ICT, find how the vestigials organ in certain animal and functions in other present in the information in a class and other. Okay, आप आईसीटी का यूज करके इंफॉर्मेशन गेन कीजिए, पता कीजिए कि कौन से ऐसे ऑर्गन्स है जो एनिमल्स में पहले यूजफुल थे, अभी यूजफुल नहीं है। सो स्टूडेंट्स, ये था आ, अभी हम पढ़ने वाले हैं पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस, जो जीवाश्म जिसे कहा जाता है, जिसमें स्टडी ऑफ फॉसिल्स कहते हैं। ऊपर हमने पढ़ा वेस्टिजियल्स ऑर्गन, आपको क्लियर हो चुका होगा। पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस मतलब होता है फॉसिल्स फ्यूल, मतलब सॉरी फॉसिल्स के बारे में। जैसे ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये किसी डायनासोर का है और ये जमीन के अंदर दब गए, धस गए, मर गए उस समय, पर इनके जो बोन्स है वो हमें मिले हैं, ये फॉसिल्स हमें मिले हैं। ये फॉसिल्स की स्टडी करना, दैट इज पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस, कि ये भी पहले हुआ करते थे, अब ये नहीं रहे। देखिए डायनासोर को तो किसी भी इंसान ने नहीं देखा, पर उसे बनाया गया, उसे फिल्माया गया, उसे पिक्चर बनाई गई, मूवीज बनाई गई, कैसे? इनके बोन के स्ट्रक्चर को देखकर। So a questions may arise in your mind that which animal exist millions of year ago. कई लाखों साल पहले कौन सा एनिमल अर्थ में मौजूद था? तो हम कहेंगे dinosaurs. How can we tell this? ये हम कैसे बता सकते हैं? क्योंकि हमें पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस, इनके फॉसिल्स हमें मिले हैं। Now this secret has been hidden in the earth. ये सीक्रेट जमीन के अंदर दबा हुआ था। Large number of organism get buried due to disaster like flood, earthquake, volcanoes etcetera. भूकंप हुआ, अर्थक्वेक हुए, वॉल्केनोज हुए, ओके, फ्लड आई, जिसके कारण बहुत सारे बड़े-बड़े ऐसे एनिमल है जो अर्थ के अंदर दबे रह गए और अर्थ ने उन सभी एविडेंस को अपने अंदर छुपा के रखा था जो हमें आज दिखाई दे रहे हैं। Remnants and impression of such organisms remain preserve underground. अब जो ये जो ऑर्गेनिजम्स है, इन ऑर्गेनिजम्स के कुछ पार्ट जमीन के अंदर दबे रह गए। These are called as fossils, और उसे जब पाया गया तो उसे ही हम कहते हैं फोसिल्स। ओके, जैसे मान लीजिए कोई एनिमल जमीन के अंदर दबा हो और कई हजारों लाखों सालों के बाद उसके बॉडीज के कुछ पार्ट दिखाई दे रहे हैं, that is fossils. तो उसमें जरूरी नहीं है कि एनिमल ही होगा, प्लांट भी हो, एनिमल्स भी हो। ओके, प्लांट के भी फोसिल्स मिलते हैं, एनिमल के भी फोसिल्स मिलते हैं, फोसिल्स मिलते हैं। Study of fossils is an important aspect study of evolutions. Evolutions की स्टडी करने के लिए जो फोसिल्स की स्टडी है ये बहुत कारगर और बहुत इंपॉर्टेंट साबित हुई है, जिससे स्टडी Of Evolution में बहुत मदद मिली है। So students, study Of Evolution में फोसिल से कैसे मदद मिली, किस तरह से फोसिल्स के बारे में स्टडी की जाती है वो देखिए। Carbon consumption of animal and plant stop after death and since then only the decaying process of C14 occur continuously. देखिए स्टूडेंट्स, हमारी बॉडी जो है, ये पूरा जो वर्ल्ड है ये कार्बन कंपाउंड से बना है, जो आप साइंस वन में कार्बन एंड कार्बन कंपाउंड में पढ़ेंगे। पूरी दुनिया कार्बन कंपाउंड से बनी है, क्योंकि इस दुनिया में किसी भी चीज को जलाओ, जलने के बाद एक काले कलर का सब्सटेंस बन जाता है, that is carbon. हमारी बॉडी को भी जलाएंगे तो जलने के बाद एक काले रंग का पदार्थ बच जाएगा, that is carbon. तो carbon consumption of animal, animal का कार्बन कंजप्शन बॉडी के मरने से ही खत्म हो जाता है। जैसा शरीर मर गया, कार्बन कंजप्शन, कार्बन का कंजप्शन होना बंद हो जाता है। Only the decaying process C fourteen occur continuously. बस बॉडी के खराब होने की, डिके होने की, सड़ने की प्रोसेस चालू हो जाती है, जिसमें C fourteen process, carbon fourteen, okay, ये कंटिन्यूअसली होता शुरू हो जाता है। In case of dead bodies of plant and animal, instead of remaining constant, the ratio between C fourteen and C twelve changes continuously. C twelve is a non-radioactive. तो कार्बन 14 और कार्बन 12 इनके बीच का जो रेशो है मरने के बाद ये कंटिन्यूअसली बदलते जाता है। अब ये कितने साल में कितना बदलेगा, ये स्टडी ऑफ फोसिल्स ये हमें बताता है। और जिसमें C12 जो है, कार्बन 12, ये नॉन रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। Okay, so the time passes since the death of plant और animal can be calculate by measuring the radioactive C12 and the ratio of C12 and C C14 and C12. तो देखिए स्टूडेंट्स कि कोई एनिमल कितने साल पहले मरा था ये अगर जानना है तो C12 और C14 के बीच का जो रेशो है वो रेशो ये पता बताता है कि इनको मरे हुए कितने साल हो गए। मतलब एक डायनासोर अगर आज मिलता है तो वो कितने लाखों साल पहले मरा था ये पता लगाया जा सकता है। This is carbon dating method, और इस मेथड को कार्बन डेटिंग मेथड कहते हैं क्योंकि कार्बन की मदद से ही ये से पता किया जा सकता है। ये C14 C12 क्या है? ये कार्बन 14 कार्बन 12 ही है। It is use in a palaeontological and anthropology.
Palaeontological and anthropology. तो ये जो यूज होता है, ओके, कार्बन डेटिंग का, इसका यूज होता है पैलेंटोलॉजी और anthropology, okay, for determine the age of human fossils and manuscript. मतलब कि इससे पता चलता है कि जो ह्यूमन फोसिल्स है या फिर जो भी एनिमल्स के जो फोसिल्स मिले हैं ये कितने साल पुराने हैं, इनकी स्टडी इन दोनों लॉजी में की जाती है, पैलेंटोलॉजी और anthropology. Once the age of fossils been determined by such technique, it become easy to deduce the information about other erstwhile organisms. तो मान लीजिए कि एक बार इन फोसिल्स के बारे में अगर स्टडी करना सीख गए, ये टेक्निक हमें पता चल गई, तो जो अर्स्टवाइल ऑर्गेनिजम्स है जो जमीन के अंदर दबे हुए हैं, ओके, उन एनिमल्स के बारे में भी हम आसानी से पता कर सकते हैं। It is seemed as vertebrate have been slowly originated from invertebrate. मतलब जो वर्टेब्रेट और इनवर्टेब्रेट किस तरह से ओरिजिनेट हुए वो इससे हम देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पिक्चर हमें बहुत सारी चीजें सिखाती है। सो student देखिए structure of ground level fossils. तो यहाँ पर ये जो है ये है पैलेजोइक इरा, ओके, पैलेजोइक इरा मतलब पुरातन काल। उसके बाद है ये मेजोइक इरा मतलब मध्ययुगीन काल, ओके, और ये है सेनोजोइक इरा मतलब आधुनिक युग जो अभी चल रहा है, ओके। ये तीनों युग पुरातन काल, मध्ययुगीन काल और आधुनिक युग, ओके। अब यहाँ पर देखिए ये जो एनिमल है ये इनवर्टेब्रेट है, ओके, इनमें वर्टेब्रेट कॉलम नहीं होते, मतलब रीढ़ की हड्डी नहीं होती, ओके। उसके बाद धीरे धीरे एनिमल वर्टेब्रेट में चले गए। अब ये जो एनिमल आप देख रहे हैं, ओके, यहाँ पर ये है रेप्टाइल्स, एम्फीबियन फिशेस, ओके। तो रेप्टाइल्स मतलब जो रेंगने वाले, ऐसे एनिमल जो रेंगते हैं, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, ओके, ये जो है इनवर्टेब्रेट। अब यहाँ पर जो आप एनिमल देख रहे हैं ये रेंगने वाले रेप्टाइल्स एनिमल है जो रेंगते हैं, ओके। और एम्फीबियन फिशेस, जैसे मान लीजिए ऐसे एनिमल जो पानी में रहते हैं, ओके, या पाइसेस मतलब मछलियां, ओके, तो ये है इनवर्टेब्रेट, इनमें कोई वर्टेब्रल कॉलम नहीं है, ओके। और इनमें वर्टेब्रल कॉलम है तो कुछ रेप्टाइल्स हैं, कुछ रेंगते हैं, कुछ पानी में रहते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये रेप्टाइल्स मतलब पूरी तरह से रेंगने वाले, तो ये भी रेंगने वाला है और ये रेंगता भी है चलता भी है, इस तरह से है, ओके। उसके बाद एव्स जिसे हम बर्ड कहेंगे, ओके, और मैमल्स, तो यहाँ पर देखिए ये मैमल्स है, ओके, जैसे ये खरगोश है, ये मैमल्स है, ये पंख है इसे, ये बर्ड है, ओके। तो ये सब क्या है, structure of ground level and fossils, ये सब है पुरातन काल, मध्ययुगीन काल और अभी जो चल रहा है ये। तो स्टूडेंट्स अभी यहाँ पर देखेंगे हम इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, एक साइंटिस्ट के बारे में इंट्रोडक्शन हमें देखना है जो कि इंपॉर्टेंट है। Carbon dating method is based upon the radioactive decay of naturally occurring C14 and it is developed by Willard लेबी। तो विलर्ड लेबी ने कार्बन डेटिंग की मेथड की खोज की थी, जिसमें उन्होंने बताया कि एनिमल के मर जाने के बाद उसके बॉडी से सी फोर्टीन डिकेइंग होने की मेथड शुरू हो जाती है। He has been awarded with Nobel 1960 for this invention. The age of material determined by method are publish in the journal radio carbon. तो कोई भी ऑब्जेक्ट कितने साल पहले मरा है, ओके, उसकी एज पता करना ये कार्बन डेटिंग की मदद से पॉसिबल है। ओके, अब आइए पांचवा प्रूफ देखते हैं, कनेक्टिंग लिंक्स। कनेक्टिंग लिंक हमें क्या बताती है? देखिए student, बहुत सारे ऐसे अलग अलग जीव है जिनकी पूंछ होती है। ओके, जैसे अगर हम अर्थवॉर्म देखें, ओके, ये पेरिपेटस देखें, तो ओके, तो इन सब में क्या होता है, जैसे जो जरू या जंतु होती है उनके देखे तो इनके बॉडी में कुछ इस तरह के एनिमल, ओके, कुछ इस तरह के एनिमल जिनकी पूंछ होती है। ओके, इनकी कनेक्टिंग लिंक के बारे में हम देखने वाले। Observe the following picture and discuss the characters observe. Okay, इनमें क्या कैरेक्टर दिख रहे हैं वो देखिए। ये है पेरिपेटस, ओके, ये पॉरीपोडा है, इसके बॉडी में ऐसे सेगमेंट बने होते हैं, बहुत सारे पैर होते हैं जिसे हम हिंदी में गोम कहते हैं। ये होती है लंग फिश, ओके, और ये है डकबिल प्लेटिपस। इन सब के बारे में क्या है वो हम देखने वाले हैं। लंग फिश को देख लीजिए, डकबिल प्लेटिपस और पेरिपेटस। सो students देखिए, some plant and animal show some morphological characters by which they can related to different group. कुछ प्लांट और कुछ एनिमल्स है वो मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर शो करते हैं, फिर भी उनमें अभी बहुत सारे बदलाव है। बदलाव उनके समय के साथ हो गया है, पर उनमें अभी भी पूरी तरह से चेंजेस नहीं, उनमें कुछ तो भी समानताएं दिखाई देती है। वो है मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर। ओके, मतलब शरीर के बाहरी भागों में का मिलना। ओके, जैसे कि हमने तीन एनिमल्स की पिक्चर्स देखी थी और प्लांट की पिक्चर्स देखी थी, जिनमें बाहर के पार्ट किस तरह से हमें समानताएं शो करते हैं। Okay, hence they are called connecting link, और उसे ही हम कनेक्टिंग लिंक कहते हैं। एग्जाम्पल पेरिपेटस जो गोम है, कैरेक्टर लाइक सेगमेंट बॉडी, उसकी बॉडी कैसी होती है, सेगमेंट होती है, इस तरह से, इस तरह से होती है। ओके, गोम, और इसमें बहुत सारे ऐसे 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 इसके पैर होते हैं और ऐसे बहुत सारे इसके बॉडी में इस तरह से सेगमेंट बने होते हैं। ओके, थीन क्यूटाइल, उसमें एक छोटी सी क्यूटाइल होती है, peripoda like organ present. Peripoda मतलब बहुत सारे पैर वाले ये होते हैं। ओके, और एक क्यूटाइल होती है। Similarly this animal show the tracheal respiration, और ये ट्रैकल रेस्पिरेशन मतलब जिस तरह से कॉकरोच कैसे, कॉकरोच जो रेस्पिरेशन तो करता है साथ में अपने पैरों से रेस्पिरेशन करता है, वैसे ये भी अपने पैरों से रेस्पिरेशन करते हैं, अपने बॉडी के डेड सेल से ये रेस्पिरेशन करते हैं।
This indicate that peripatus is a connecting link between Annelida and Arthropoda. तो जो एनेलिडिया और जो आर्थ्रोपोडा, इस तरह के जो दो एनिमल है, इन दोनों के बीच का जो पेरिपेटस है वो एक तरह का कनेक्टिंग लिंक्स है। डक बिल्ड प्लेटिपस, इसके बारे में देखें तो ले एग्स, ये अंडे देता है लाइक रेप्टाइल्स, जैसे रेप्टाइल्स मैमल्स जिस तरह से अंडे देते हैं उस तरह से अंडे देता है, but show relationship with mammals. अब देखिए ये रेप्टाइल्स जो होते हैं उनकी तरह ये अंडे देता है। ओके, रेप्टाइल्स मतलब बर्ड्स। ओके, बर्ड अंडे कौन देते हैं? बर्ड देते हैं। पर इसमें समानताएं होती, इसमें ये मैमल्स के जैसा समानताएं होती। क्यों? क्योंकि इसमें मैमरी ग्लैंड होती है और इसमें हेयर होते हैं। अब देखिए अगर जो अंडे देते हैं उनके बॉडी में बाल नहीं होते और मैमरी ग्लैंड नहीं होती। ओके, उनके शरीर में पंख होते हैं। अब डक बिल्स देखें तो डक बिल्स अंडे देता है, ओके, पर उसके बॉडी में, उसके शरीर में बाल भी है और मैमरी ग्लैंड भी है। अब लंग फिश की बात करें तो lung fish performs respiration with lungs irrespective being fish. अब देखिए फिश में गिल्स होते हैं, ओके, उनके सर में कान के पास गिल्स होता है, ओके, जिस गिल से वो रेस्पिरेशन करते हैं, उनमें लंग्स नहीं होती फिश में, पर एक फिश इस तरह की है जिसमें लंग्स होते हैं, लंग फिश है, अपनी लंग से वो रेस्पिरेशन करती है, इसलिए उसका नाम लंग्स फिश है। तो वो बाकी फिश से एकदम इररिस्पेक्टिव है, डिफरेंट है। तो this example indicate that mammals are evolved from reptiles. मतलब इससे हम ये पता कर सकते हैं कि जो मैमल्स है वो रेप्टाइल्स से बने हुए हैं, एम्फीबियन से बने हुए हैं, फ्रॉम फिशेस। ओके, मतलब पानी में रहने वाले जीव जो है एम्फीबियन या फिर रेप्टाइल्स है, जो बर्ड्स है, इन सबसे मैमल्स बने हैं। पहले ये अंडे देते थे, अब ये अंडे नहीं देते, मतलब ये समानताएं हमें बताती है। ओके, ऑब्जर्व एंड डिस्कस। यहां पर देखिए students, carefully observe the stage of embryo embryonic development of some animal. अलग अलग एनिमल है, इनके एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट के बारे में देखेंगे। तो स्टूडेंट देखिए, पहली स्टेज वन है, जब बच्चा एम्ब्रॉय होता है, सबसे छोटा होता है, तो ये अलग अलग जो एनिमल है उनके एम्ब्रॉय है। ये जो है ये पहला वाला फिश का है, ये सैलेमेंडर का है, ये कछुआ मतलब टोर्टाइस का है, ये चिकन का है, ये पिग का है, ये काउ का है, ये रैबिट का है और ये है मैन का। ओके, अब यहां देखिए स्टूडेंट हो क्या रहा है। ओके, ये है मैन का। अब यहां देखिए सिमिलरली स्टार्टिंग की पोजीशन में सब एक जैसे हैं, दूसरी स्टेज में थोड़ा बदलाव हुआ है और तीसरी स्टेज में उससे ज्यादा बदलाव हुआ है।
ओके, अब यहां पर इस बदलाव को देखिए, ये ज्यादा नहीं हुआ है, ये सिमिलर ही है, ये बहुत ज्यादा सिमिलर है, ये बहुत ज्यादा सिमिलर है और ये पूरा सिमिलर है। तो यहां पर क्या है, ये एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस है कि जब कोई एम्ब्रियो होता है तो वो शुरुआत में बचपन में जब वो एम्ब्रियो होता है, सबसे छोटा जीव होता है, जब उसका बनना शुरू होता है तो वो एक जैसा होता है, इनमें बहुत सारी समानताएं होती है। तो ये एक तरह का प्रूफ है कि हम सबके एंसेस्टर एक जैसे होंगे। Okay, so comparative study of embryo development stage of various vertebrate given in a pictures show that all embryo show extreme similarity during the initial stage. मतलब initial stage में बहुत ज्यादा similarity show होती है and the similarity decrease gradually, और बाद में धीरे धीरे ये similarity decrease होती चली जाती है। Similarities in initial stage indicate the common origin of all these animal. मतलब इससे हमें ये पता चलता है कि ये सारे के सारे एनिमल्स में जो एम्ब्रियोलॉजिकल अगर एविडेंस अगर इसका सिमिलर है, इसका मतलब कि इन सबके एंसेस्टर एक जैसे रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स ये थे छह टॉपिक जिसमें हमने पढ़ा है एविडेंस एम्ब्रियोलॉजी, मतलब एविडेंस पढ़ा है किसके, इवोल्यूशंस के, जिसमें हमने पहला है मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस, जिसमें हमने पढ़ा है शरीर के बाहरी भागों का समानता है। उसके बाद एनाटॉमिकल एविडेंस, जिसमें हमने पढ़ा शरीर के आंतरिक भाग। उसके बाद हमने देखे वेस्टिजियल ऑर्गन जो हमारे बॉडी में है पर हमें काम के लिए उपयोगी नहीं है। उसके बाद हमने देखा पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस, जिसमें फॉसिल्स के बारे में स्टडी की जाती है। उसके बाद हमने देखा पांचवा कनेक्टिंग लिंक्स, ओके, जिसमें एनिमल्स के बीच में कुछ कनेक्शंस हैं। और उसके बाद हमने देखा एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस, ओके। और इसी टॉपिक के साथ ये आज का जो ये हमारा टॉपिक है Evidence Of Evolution यहीं पे कंप्लीट होता है। आई होप दैट ये टॉपिक आपका पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा Evidence Of Evolution, और इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। तो स्टूडेंट्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Student Point Academy. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।